हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बेसन के लड्डू, एकदम हलवाई स्टाइल में, दानेदार, जिसे आप खाओगे तो ऐसा लगेगा कि आप मार्केट से ख़रीद के लाए हो। मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं ये एकदम दानेदार है। ये दिखने में जितना ब्यूटीफुल है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो आइए देखते हैं ऐसे टेस्टी हलवाई स्टाइल बेसन के लड्डू कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो कप बेसन। ये नॉर्मल बेसन है जो रेगुलर हम यूज़ करते हैं। उसके अलावा ये है Bhura, इसे तगार भी कहते हैं। ये एकदम दानेदार है। इसको डालने से हमारे लड्डू एकदम मार्केट स्टाइल में बनेंगे। इसको कैसे बनाते हैं इसका लिंक मैंने नीचे description box में दे दिया है, आप वहाँ से चेक कर लेना। उसके अलावा ये है घी और हरी इलायची, मगज के दाने और काजू। ड्राई फ्रूट कम्प्लीटली ऑप्शनल है। तो सबसे पहले मैंने रखा है एक पैन और हाफ कप मैंने घी लिया है, पर हमें घी पूरा एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। तो मैंने थोड़ा सा घी डाला है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दो कप बेसन। दो कप बेसन है और आधा कप घी है। और यहाँ पे मैं रेगुलर बेसन का ही यूज़ कर रही हूँ। जनरली दानेदार बेसन के लड्डू बनाने के लिए बेसन को दानेदार पिसवाना पड़ता है, पर हम लोग नॉर्मल बेसन से ही दानेदार बेसन के लड्डू बनाएंगे। और अब मैं इसको अच्छे से भुन रही हूँ धीमी आंच पर। हमें घी थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। आप चाहो तो बेसन को छान कर भी डाल सकते हैं या इस तरीके से स्पून से दबाते हुए भी इसमें जो गुठलियाँ बन रही हैं उसको तोड़ सकते हैं। अब बेसन थोड़ा सा भुन गया है, इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा और घी। ऐसे थोड़ा-थोड़ा करके मैंने पूरा आधा कप घी डाला है। और बेसन को हमें तब तक भुनना है जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आती है और बेसन का थोड़ा सा कलर नहीं चेंज होता है। टाइम डिपेंड करता है आपके गैस के फ्लेम के ऊपर। तो इस तरीके से मैंने इसे अराउंड दस मिनट तक धीमी आंच पे भुना है। अब ये है येलो food कलर, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। मैं हलवाई स्टाइल में बना रही हूँ, एकदम येलो दिखना चाहिए इसलिए कलर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब बेसन भुन गया है, इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। इस तरीके से हाथ से हमें छिड़कना है। आप देख सकते हैं पानी डालते साथ बेसन एकदम फूल रहा है, इसमें बबल्स आने लग गए हैं। बस इस तरीके से आने से हमारा जो बेसन है, नॉर्मल बेसन, वो दानेदार बनेगा। उसके बाद मैं कलर का भी थोड़ा सा और पानी डाल रही हूँ। अगर आप कलर नहीं डाल रहे हैं तो आप दो बार पानी छिड़क सकते हैं। अब गैस का फ्लेम हमें धीमा ही रखना है और धीमी आंच पर इसे तब तक भुनना है जब तक कि इसमें जो भी मॉइस्चर है वो पूरा निकल नहीं जाता है। आप देख सकते हैं बेसन एकदम फूल गया है। अब आप देख सकते हैं इसमें दाने भी बन गए हैं। तो इसी से हमारा जो बेसन का लड्डू है वो दानेदार बनेगा। अब हमें धीमी आंच पे इसको अच्छे से भुनना है तब तक जब तक कि ये फिर से एकदम सूखा नहीं हो जाता है, मतलब इसमें जो हमने पानी डाला है वो पूरी तरीके से सूख नहीं जाता है।
अब बेसन काफ़ी अच्छे से भुन गया है, इसका कलर भी बहुत अच्छा है, एकदम दानेदार भी बना है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। हमें बेसन को बहुत ज़्यादा भी नहीं भुनना है और बेसन को अगर हम लोग कम भुनेंगे तो वो मुंह में चिपक जाएगा, इसलिए हमें बेसन को एकदम अच्छे से परफेक्ट भुनना है और धीमी आंच पे भुनना है। अब बेसन भुन गया है, मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे अलग कर दे रही हूँ। अभी मैंने एक और पैन रखा है, इसमें मैं ड्राई फ्रूट को भून रही हूँ। हमें ड्राई फ्रूट को इसलिए भुनना है ताकि इसमें जो भी नमी है वो निकल जाए। अगर हम ड्राई फ्रूट को बिना भुने डालेंगे और उसमें नमी रहेगा तो लड्डू में वो ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाएगा और लड्डू ख़राब हो जाएगा। अब ये भुन गया है, इसको भी मैं डाल रही हूँ लड्डुओं में। उसके बाद इलायची को मैंने थोड़ा सा शक्कर डाल के पीस लिया था, उसको भी मैं इसमें डाल रही हूँ। डाल के इनको अच्छे से मिक्स करना है। अब यहाँ पे बेसन ना तो एकदम गर्म है और ना ही ठंडा है। उसके बाद ये है Bhura, ये एक कप है, दो कप बेसन है और एक कप Bhura है। Bhura आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और बेसन अगर ज़्यादा गर्म रहेगा और उस समय हम लोग Bhura डालेंगे तो जो Bhura है वो पिघल जाएगा, इसलिए जब बेसन नॉर्मल रहे तभी हमें डालना है। मतलब ना ही बेसन बहुत ज़्यादा ठंडा होना चाहिए ना ही बहुत ज़्यादा गर्म। अब मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। उसके बाद हम लेते हैं थोड़ा सा बेसन और इसके लड्डू बनाएंगे। आपको लड्डू जिस साइज़ के बनाने उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं यह लड्डू बनाने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं हो रही और बहुत ही अच्छे से लड्डू बन रहे हैं। इन केस आपके लड्डू नहीं बनते हैं तो पहले आप देखिए लड्डू एकदम अच्छे से बन गया है, इसका शेप भी परफेक्ट है और एकदम दिख भी बहुत अच्छे से रहा है। मैं इसको रख रही हूँ प्लेट में। अब मैं आपको एक और लड्डू बना के दिखाती हूँ। सेम वैसे हमें बेसन लेना है, जितना मतलब जिस साइज़ का हमें लड्डू बनाना है उतना और लड्डू बनाएंगे। और अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं और आपका बेसन सूखा बना है तो आप थोड़ा सा दो तीन टीस्पून जितना घी गर्म करके इसमें आप डाल सकते हैं, फिर आपके लड्डू आसानी से बन जाएंगे। और अगर आपका बेसन एकदम ठंडा भी हो जाएगा तो भी आपके लड्डू नहीं बनेंगे। तो अब आप देख सकते हैं लड्डू एकदम अच्छे से बन गए। अब इसी तरीके से हम लोग बाकी सारे लड्डुओं को भी बना लेंगे। अब हमारे सारे लड्डू बन गए। ये लड्डू बनाकर आप इसे छः महीने तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ड्राई फ्रूट नहीं डालोगे तो इसे आप दस से ग्यारह महीने तक यूज़ कर सकते हैं। अब आप भी ये लड्डू ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.